हेलो गालाइस वर्कुन दो चैनल आज हम फाइनल यहां पर बात करने वाले हैं MacBook Air के बारे में दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने Instagram पे और जितने भी हमारे उसल मीडिया है वहां पर मैंने पोस्ट किया था कि MacBook Air जो है उसकी Unboxing आने वाली है और Review भी आने वाली है तो चलिए दोस्तों यह हमारे पास MacBook Air जो कि मैंने पुछेस किया है इसी बार देख सकते है यहां पर यह हमारे पास MacBook Air यहां पर देख सकते हैं इस MacBook Air एके साथ हम करेंगा Unboxing और Review और First Impression भी देने वालाओं चलिए दोस्तों बिए टाइम इसके विजिए को शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम Amazon के जो बॉक्स है उसमें से यह जो laptop का बॉक्स है वो बाहर निकलते हैं ओर यह कुछ देख सकते हैं कुछ इस तरह का box में मिलता है जिस पर laptop एक श्रफ फॉटो बना हुआ है इसको हम cut करते हैं यहां पे टेपिंग की गई हूई है इसको cut करने के बाद फिर हम देखते हैं कि अंदर में क्या है तो सबसे परदमी से कट करने के बाद मिलता है यहां पर लैप्टॉप और उसके बाद मिलता है यहां पर चारजिंग केवल जिसको हम साइट में रखते हैं और इसके बाद अगर हम नीचे की तरफ चाहें तो और भी चीज़े हैं जैसे डगुमेंटेशन उन रहा है यूजर म के टाइप सी कनेक्ट होता है मंस जो एक पॉर्ट है वो टाइप सी है वा दूसरा आपको मैगनेटिक पॉर्ट मिलता है जो कि आपको साथ अटेच कर सकते हैं तो यह कुछ इस तरीका का रैप्टॉप मिलता है जो कि फुली एल्मोनियम से बना हुआ है तो बिल्ट क्वालिट बी कर सकते हैं जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं और यहां पर बैगलिट की वोड़रामी मिलता है जो डिजाइन है वो काफी कॉमपेक्ट है नेक्स्ट आप हम बात करते हैं इसी कुछ डिडर्स की तो यह जो मैक्बुक है वो है 13.6 इंच का जो कि इसकी साइज है और न वो काफी अची देखने को मिलती है नेस्ट आप बात करता है यहां पर डिस्प्रेय की तो डिस्प्रेय जो है वो बहुत ही स्मूथ है 13.6 इंच का डिस्प्रेय मिलता है जो कि रेटिना LED बेकलिट डिस्प्रेय है विथ टूट टॉन की फैसलिटी भी देखने को मिलती है इ प्टोर च्विकल अपर बात करते हैं तो यहां पर रहें वर्ण की तो यह फुल साइज कीबोर्ड है जिसमें आपको टॉच आड़ी देखने को मिलती है सबसे चीज़ कि यहां पे आपको Wi-Fi 6 मिलता है और बुर्दूत version 5.0 मिलता है तो बुर्दूत version 5.2 है भी latest लेकिन थोगा सा पुराना है तो कोई बात नहीं है इसकी जो connectivity है बहुत ज़्यादा फास्ट है नेश्ट अगम बात करता है यहां पे camera की facecam videos की तो वहां पे आपको 1080p का एक resolution camera भी देखने को मिलता है जो की बहुत ही चीज़ है जो की बहुत ही चीज़ है जो की बहुत ही ज़्यादा मिन्स यूज आने वाली है वो चीज़ जो की बहुत सारे gaming laptop में देखने को नहीं मिलता है जैसे ROG वगा में यहां पे जो है वो pre-installed macOS मिलता है और इसी के साथ अगर हम इसकी size और weight की बात करें तो 0.44 by 11.97 by 8.46 inches का जो है वो size है इसका और यह सारी चीज़े है जो की इस MacBook Air में देखने को मिलती है यहां पे तो आपको इसके साथ Type-C connector तो मिलता ही है जो की आप एक तरीके से connect कर सकते हैं adapter के साथ और एक तरब से आपको magnetic port देखने को मिलता है USB Type-C जो है वो उसका भी port देखने को मिलता है जो की MacSafe 3 support करता है battery life के दोस्तों के बात लगे तो वह भी बहुत ही अच्छी है और यहां पे आपको fingerprint sensor भी देखने को मिलता है जिसको आप unlock कर सकते हैं और कभी भी कहीं पर भी यूज कर सकते हैं इतना थीन laptop जो की मुझे Windows में अभी तक नहीं मिली है Windows का मैंने इतना laptop को यूज किया आप अन्बोक्सिंग दख सकते हैं हमारे चैनल पर बहुत सारे अन्बोक्सिंग भी किये हैं मैंने कि इतना चाहता थीन laptop मुझे अभी तक नहीं दिखा है जो की इस MacBook Air में देखने को मिलता है हलाकि मैंने MacBook Pro का भी किया था वेकिन उसकी वीडियो शादा भी नहीं होगी किस रीजन के वज़े से मैंने प्राइवेट कर दिया था तो MacBook Pro का भी मैंने किया था और यह MacBook Air है और इसकी जो डिजाइन है वो काफी कॉम्पैक्ट देखने को मिलती है सबसे पर्फी बात करें यहां पर पोर्स उकर आगी तो पोर्स उकर आपको ज़्यादा नहीं मिलते हैं दो Type-C पोर्ट है जिसे आप HD हमाने कर सकते हैं और यहां पर आपको एक चार्जिंग पोर्ट भी मिलता है हाँ कि यह जो चार्जिंग पोर्ट है वो है मैगनेटिक चार्ज यादि आप चार्जर को रखेंगे और आटमेटिकल कनेक्ट होचाएगा तो यह चीज़े की फैसिल्टी यहां पर देखने को मिलती है जो की बहुत ही ज्याद अच्छी है और अगर आप खीचते भी है तो वह निकलेगा नहीं आपको थोगा सा अप डाउन करना पगएगा तब जाके वह निकलता है और यहां पर आपको फोर घ्रीप देखने को मिलते हैं जहां से आप टेबल पर रख सकते हैं हाला कि मैं इसको वन हैंड में ही रखा हुआ हूँ और मतलब रखता है इतना कॉंपेक्ट है तो यहां पर आप देख सकते हैं कुछीज तरी आपको ले आउट देखने को मिलता है जो कि यहां पर जो इसका ट्रेकपेड है उसकी भी साइज आपको बहुत ही जादा देखने में मलती है हलाकि मैंने अभी विंडोस एजापट भी परचेस किया है अगर हम इस दोनों की कॉंपेर गाए तब भी Macbook Air का जो ट्रेकपेड है वो बहुत ही बढ़ा है जो ट्रेकपेड है जो फील है जो metallic finishing आपको बहुत अच्छी है और यहां पर आपको डिजाइन है इसके लिए ही काफी लोग पैसे खरिश करते है जो कि मुझे काफी पसंद नहीं है क्योंकि मैं मतलब अभी तक मैंने जितने भी Android phones यूज की है फ्लक्शिप के तो मतलब ऐसा नहीं है कि iPhone पसंद नहीं है लेकिन वहां पर जो चीजे है यानि जो data transfer लोगा है और बहुत सारी चीजे हैं जो कि बहुत लिम्टेड चीज देखने को मिलते हैं जो कि Android आप बिल्बुल देखने को नहीं है तो इसलिए मैं प्रिफा नहीं करता हूँ Apple का Laptop In fact, मैं एक architecture student हूँ तो मुझे Mac की कोई भी need नहीं है तो मेरे लिए Windows ही Laptop है जो कि मुझे जालतार use होती है तो बिसके लिए आप Macbook लेना चाहते है तो Macbook का जो main reason होता है वो होता है office use के लिए आप sortable engineer है या फिए student है या फिर मतलब कोई ऐसा काम जीस्त में ग्राफिक से कोई भी काम ना हो तो उसके लिए आप Macbook को prefer कर सकते हैं तो आपके पास graphic designing वरा काम है यानि video editing करनी है, high level की gaming करनी है या फिर अगर आप और यह बहुत साली चीज़े करना चाहते हैं जो कि मतलब graphic से ही हो सकती है तो उसके लिए आपको Macbook बिलकूल भी आपका काम का नहीं है जैसे कि मेरे कोई काम का नहीं है Macbook यह मेरे भीयक के लिए है जो कि software engineer है इसके मुझे कोई भी काम नहीं है तो मुझे बैसिकरी Windows laptop पर ही shift होना पड़ता है और Windows laptop पर ही काम करना पड़ता है क्या बहुत आपनी speaker के मतलब भी सही है और यह display है यहां पर आपको notch भी देखने को मिलता है जो कि अभी latest है iPhone में आपको notch मिलते थे अभी laptop पर भी नोच मिलना सुरू हो गए तो यह सारी चीजे है जो कि इस laptop आपको देखने पर मिलते हैं बेजर्स विरा जो है वो इस पूले जो है वो सारी चीजे जो इतनी थीन है और यहां पर आपको सिफ औसी headphone chat रहने को मिलता है न यहां पर USB port है ना HDMI है ना card का slot है मतलब कुछ भी नहीं मिलता है तो यहां पर इसका disadvantage भी है क्योंकि अगर आप यह सारी चीजे नहीं है तो इसका जो connector है डॉंगल है वो आपको 10-10 सजा का डॉंगल आता है अगर आप Apple कर यूज़ तकते हैं या फिर branded तो बहुत महना परता है जो कि मुझे काफी पसंद रही है बल्कुल भी नहीं पसंद है बल्कुल भी पसंद नहीं है तो यह सारी चीजे इस laptop के साथ है जो कि अगर आप premium पैसे पे कर रहे है premium चीजे खरीत रहे है तो इसका equipment आएगा वो भी premium ही आएगी वो simple सी बात है इसलिए में Windows को इभर करता हूँ क्योंकि मेरा काम तो उसी में है तो दोस्तो यही था इस laptop के लिए बहुत ही ज़्यादा मंखन के तरह चलता है जो कि इस laptop में उतना ज़्यादा नहीं है यह है हमारे पास ASUS ROG Strix G15 जो कि RTX 3070 के साथ आता है हराकि इसका जो unboxing आपने नहीं देखा है तो हमारी चैनल पर जाकर देख सकते हैं इसकी भी unboxing मैंने upload कर रखी है तो फिलाल दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही मैं आपसे मिलता हूँ किसी और वीडियो में next topic के साथ किसी और unboxing video के साथ तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक करें जबर आपको वीडियो पसंद आया तो ऐसे वीडियो आपको और भी देखने को मिलती हैं तब तक के लिए goodbye